अरे बाराती आ गए।
दीदी, दूल्हा तो घोड़ी पर नहीं, हीरो पर आया है। मेरा हीरो है, हीरो पर ही आएगा।
अब बारात घोड़ी पर नहीं, हीरो पर आएगी। आलीशान से शादियों के कपड़ों की खरीद पर हर रोज मिल रही है एक लाख की हीरो स्कूटर गिफ्ट। तो जोर शोर से शादी की शॉपिंग कीजिए।
आपका जिससे हो मान आलीशान।
TNC apply.
Nagpur में मिहान वास्तव में एक विमान केंद्र बन गया है। राफेल का काम शुरू हो गया है। फाल्कन और टेल जैसी कंपनियां आई है। एमआरओ के कारण nagpur में विमान सेवा स्टेशन बनाए गए। भारत में हजारों विमान रखरखाव के लिए nagpur आएंगे। अब तक nagpur के अड़सठ हजार युवाओं को मिहान के कंपनियों में नौकरी मिल चुकी है। एम्स, आईआईएम, ट्रिपल आईटी जैसे दिग्गज संस्थान nagpur आए। चौबीस घंटे जलापूर्ति का सपना पूरा होने वाला है। शहर की सभी सड़कें कंक्रीट से बन जा रही है और यही नहीं, विकास का ट्रेलर है और अभी तो पिक्चर बाकी है। केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने nagpur के सर्वांगीण विकास के लिए दृढ़ संकल्प भी व्यक्त किया है। मानेवाड़ा बेसा रोड पर महालक्ष्मी सभागृह में दक्षिण nagpur भाजपा बूथ शक्ति केंद्र और पदाधिकारियों की बैठक आयोजित की गई। इस अवसर पर विधायक मोहन मते, विधायक प्रवीण दटके, भाजपा नेता संजय भेंडे, देवेंद्र दस्तुरे, विजय आसोले की मुख्य उपस्थिति रही। कार्यकर्ताओं के उत्साह को देखकर नहीं लगता कि इस बार की चुनाव में उन्हें कोई बड़ी बढ़त मिलेगी। गडकरी ने कहा, 10 वर्षों में प्रधानमंत्री इस चुनाव में हमारे पास नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में हमारी सरकार द्वारा किए गए सामाजिक कार्यों को लोगों तक पहुंचाने का अवसर है। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि परफॉर्मेंस ऑडिट लेकर जनता की अदालत में जाएंगे। नितिन गडकरी ने कहा कि जब मैं विधायक बना तो nagpur रिंग रोड का मुद्दा एजेंडे में था। कई दुर्घटनाएं हुई। जब मैं मंत्री बना तो मैंने पूरी कंक्रीट की सड़क के लिए 450 करोड़ रुपए दिए। अब फ्लाईओवर भी बनने जा रहा है। दक्षिण nagpur में पानी की समस्या थी, अब ये समस्या लगभग खत्म हो गई है। हम चौबीसों घंटे पानी की योजनाएं ला रहे हैं। आज शहर के 75% हिस्से में चौबीसों घंटे पानी रहता है। अगले 4 माह में पूरे शहर को ये सुविधा मिल जाएगी। हर योजना nagpur के विस्तार को ध्यान में रखकर क्रियान्वित की जा रही है। पिछले 10 वर्षों में nagpur में 1 लाख करोड़ रुपए के काम हुए। nagpur में मेट्रो का भी विस्तार हो रहा है। मेट्रो स्टेशन के पास बड़ा पार्किंग स्थल, मार्केट भी बनाया जाएगा। 0 माइल पर 20 मंजिला स्टेशन बन रहा है। पास में ही सबवे का काम भी चल रहा है। कई फ्लाईओवर सबवे का निर्माण किया गया है। उत्तर, मध्य, पूर्व, दक्षिण nagpur को जोड़ने वाले फ्लाईओवर का भी निर्माण किया जा रहा है। उन्होंने यह भी कहा कि केवल nagpur शहर में केंद्रीय सड़क निधि से 4000 करोड़ रुपयों के काम किए गए हैं। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ अभिषेक पानसी, INBCN NEWS nagpur।